My dear students, अस्सलाम वालेकुम। आज हम कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री की, the journey of chocolate. Chocolate का जर्नी जो है वो दरख्त के ऊपर पॉड लगने से होता है, फिर उसमें से बीन्स निकाले जाते हैं, फिर उनको ड्राई किया जाता है, फिर उनको मिक्स किया जाता है, फिर उनको पैकिंग की जाती है। तो इसी तरह हमारी ज़िंदगी का भी एक जो है वो सफ़र है। हम पैदा होते हैं, स्कूल जाते हैं, फिर जॉब करते हैं और फिर हम इस दुनिया से चले जाते हैं। तो हमें चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगी में ज़िंदगी देने वाले को पहचानें, जो अल्लाह मेरा और आपका रब है, और अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से गुजारें, क्योंकि ये एक सफ़र है, मंजिल नहीं है। तो हमें सच बोलना चाहिए, अच्छे काम करने चाहिए और हमेशा हमेशा सच्चे रास्ते पे चलने की कोशिश करनी चाहिए। आज हम करेंगे what are diphthongs. Diphthongs किसको कहते हैं? Diphthongs contain two vowels that form one new sounds when combined together. Diphthongs जो हैं वो दो vowels पर मुश्तमिल होते हैं और दो vowels मिलकर एक नई साउंड बनाते हैं। What is a syllable? Syllable किसको कहते हैं ये हम पहले पढ़ चुके हैं। A single letter or a group of letters that include a distinct vowel sound. इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह से बताती हूँ कि जैसे ये वाटर है, तो वाटर में इसके वाटर टू पोर्शंस हैं और इसमें एक वावल अ की साउंड है और एक एह की, तो ये बनता है वाटर। तो इनको जब हम कोई वर्ड जो है उसको दो पोर्शन इसके हैं वाटर, तो इसको टू सिलेबल वर्ड कहेंगे। इसी तरह एक और एग्जाम्पल देखते हैं, यह है ब्लैकबेरी। तो आप देखें कि ब्लैकबेरी, तो इसमें तीन सिलेबल्स हैं, ब्लैक, बेर और री। तो इसमें अगर आप देखें तो अ आ की साउंड है, ए, ई की है और फिर एंड में डबल ई की साउंड है, ब्लैकबेरी। तो ये हैं सिलेबल्स। अब हम देखते हैं कि ये काउच है, ठीक है। काउच में ओ भी जो है वो एक वॉवल है और यू भी, और दोनों मिलकर एक नई साउंड बनाते हैं। तो diphthong is a syllable containing two vowels in which a new vowel sound is formed by the combination of both vowel sound. यानी डिफ्थोंग जो है उसमें दोनों सिलेबल्स जो होते हैं वो वॉवल्स पे मुश्तमिल होते हैं और वो दोनों मिलकर एक नई साउंड बनाते हैं।
जैसे डाई का मतलब होता है टू और थोंग कहते हैं साउंड को, तो Diphthong मीन दो वावल्स मिलकर एक नई साउंड बनाते हैं। A diphthong begins as one vowel sounds and moves towards an other, यानी एक वावल साउंड से दूसरी वावल साउंड की तरफ जाते हैं और वो मिलकर नई साउंड बनती है। जैसे क्वाइल, ओ आई मिलकर एक नई साउंड बना रहे हैं। जैसे पेन, ए और आई मिलकर नई साउंड बना रहे हैं, Diphthongs हैं। इसी तरह नाउ, ओ और डब्ल्यू मिलकर नई साउंड बनाते हैं, तो इनको हम Diphthongs कहते हैं। अब हम अपने जो एग्जाम्पल्स दी हुई हैं बुक में उनकी तरफ चलते हैं। Now the process of delicious chocolate making starts. अब आप इसमें आइडेंटिफाई करें Diphthong कौन सा है, इसमें नाउ है, ठीक है। नेक्स्ट है I read a book about chocolate. मैंने चॉकलेट के बारे में एक किताब पढ़ी। इसमें कौन सा Diphthong है? इसमें है अबाउट। नेक्स्ट है he bought a lot of chocolate and oil. अब इसमें आइडेंटिफाई करें कौन सा Diphthong है। I bought, मैंने खरीदी, खरीदी क्या खरीदी? बहुत सारी चॉकलेट और ऑयल, तेल। तो इसमें ऑयल जो है वो Diphthong है। नेक्स्ट है Ayesha does not gain weight even though she eats a lot of chocolate. Ayesha जो है उसका वज़न नहीं बढ़ता हालांकि वो बहुत ज़्यादा चॉकलेट खाती है। तो इसमें कौन सा है Diphthong? इसमें गेन, ठीक है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, why is eating too much chocolate not good for health. अगर बहुत ज़्यादा चॉकलेट खाई जाए तो वो सेहत के लिए अच्छी नहीं है। इस आंसर का जवाब है कि जब हम टू मच चॉकलेट खाते हैं तो हमारे दांत ख़राब हो सकते हैं इससे, और दूसरा हम मोटापा जो है इसको ओबेसिटी कहते हैं English में, हम मोटे हो जाते हैं और मोटापा जो है वो बहुत सारी बीमारियों की जड़ है। हर चीज़ जो है वो मुनासिब मिकदार में खानी चाहिए। मोटापे से शुगर, डायबिटीज़ जैसी बीमारी हो जाती है, दिल के आर्जे लाहक हो जाते हैं और जोड़ों की तकलीफ़ भी हो जाती है। तो प्यार हमें हर चीज़ जो है वो मुनासिब मिकदार में खानी चाहिए। और इसके साथ हमने सीखा था कि ज़िंदगी एक सफ़र है, तो हमें सच बोलना चाहिए हर हाल में, क्योंकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला कहता है कि जो मेरे ऊपर ईमान लेके आए हो वो हमेशा सच सच बोलो। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।